आदर्मिय सोन्या गांधी जी, श्री राहूल गांधी जी, के वेणुगोपाल जी, मदुसदन मिस्त्री जी, सबा में मौझूद हमारे नेतागन और कांग्रेस पार्टी के मेरे सातियों और मेडिया के मेरे मित्रों, आज मेरे लिए बहुती भावुक्षण है, आज एक वरकर, मजदूर का बेटा, एक सामान में कारे करता को भारती रास्टी कांग्रेस का अध्यक्ष चुनकर, ये सम्मान देने के लिए आप सब का हार्दी आभार और धन्यवाद देता हूँ, जो यात्रा मेने 1969 में ब्लाग कांग्रेस कमीटी के अध्यक्ष के रूप में शुरू की थी, उसे आपने आज इस मुकाम पर मुझे पहुँचाया है, जिस महान राजनीतिक दलका नेत्रत्व महत्मा गांधी जी, पंडि जवरलाल नेरु जी, सुबाश्चन्र भोश जी, सर्दार पटेल जी, मौलाना आजाज जी, बाबु जग्जिवन राम जी, इंद्रा गांधी जी और राजु गांधी जी ने किया हो, उस जम्यवारी को समभलना, मेरे लिए सोभग और गवरो की बात है, ताक्ट रम्बेट करने, जो इस देश के समिदान को बनाने में, अपनी आधुनिक भारत को निर्माण, कांग्रेस पार्टी का जो बेमिसाल योगदान है, मैं समझूंगा इसको रक्षा करना हमारा सब का फर्ज है, इसके लिए लड़ना हम सब को तैयार होना चाहिए, कांग्रेस के सभी पुराने अध्यक्षों को याद करते हुए, मैं आप सब को भरोसा दिलाता हूँ, कि अपनी मेहनत से, अपने अनुभों से, जो कुछ भी संभव होगा, मैं करूंगा, लेकिन आप सब को भी मेरे साथ, पूरी ताकत के साथ, लगन के साथ ठैरना होगा, यही मेरा अपील है, आज इस अउसर पर, कांग्रेस के करणो कारिकरता की तरफ से, स्रीमती सोन्या गांधीजिक के पहुमुल्य योगदान के प्रती रदय से आदर, सम्मान और आभार वेक्थ करना चाहूंगा, मुझे याद आता है, 15 जनवरी 1998 का दिन, जब बेंगलूर के नाशनल हाई स्कूल मैदान में, आपने अपनी पहली जनसबा में कहा था, कि मैं करनाटक से राजनीती की दिख्षा ले रही हूं, तब से आपने राज दिन निश्वार्थ मेहनत कर कांग्रेस को संभाला है, सोन्या जी हमेशे सचाई के रहा पर चलती रही, सिर्फ सत्ता के लिए राजनीती करने मालों के इस दोर में, जाक की, जो मिसाल उन्होंने काईम की है, उसका कोई दूसरा उदान मिलना मुश्किल है, उनके नेत्रोत में ही दो भार UPA की सरकार बनी, तब आम लोकों के हित में एक से एक शांदार काम हुए, मन्रेगा, Food Security Act, Right to Information, Right to Land Acquisition, Right to Forest Rights, जैसे कितने ही कानून आपने बनाया, जो सोन्या और डाक्टर मनमोन सिंग्जी के नेत्रोत वाली सरकार की बहुत बड़ी ये उपलब्दी है, उदाइपूर के नावसंकल्प चिंतन सिभीर में, पार्टी को आगे लाने का, जो ब्ल्यूप्रिंट सोन्या जी के नेत्रोत में तैयार हुआ था, उसके लागू करने की जिम्मेदारी अब हम सब पर है, मैं जानता हूँ, कि ये दोर मुश्किल है, हम सब जानते हैं, कि जैसे लोगतंत्र की स्थापना, कांग्रेश ने की थी, उसको बदलने की कोशी आज हो रही है, किसने सोचा होगा, कि देश में कभी ऐसी राजनीती का दोर भी आएगा, जिसमें जूट का बोल बाला होगा, और सत्ता में बैटे हुकुमरान, लोगतंत्र को कमजोर करने में जूटे होंगे, जूट, फरेव और नफरत का ये तंत्र हम तोड कर रहेंगे, कांग्रेश की विचारधारा भारत के समिदान की विचारधारा है, और करणों देशवासी उसमें दिल से एकीन करते हैं, ऐसे बहुत से लोग कांग्रेश पार्टी के साथ फार्मली जुड़े हुए नहीं हैं, लेकिन वो लोगतंत्र को बचाना चाहते हैं, कांग्रेश अद्यक्ष के नाते, मैं उनसे कहना चाहता हूँ, कि आए हम साथ चले, मैं उन्हें एकीन दिलाता हूँ, कि ये देश के सब के लिए और कांग्रेश की सब की भलाई इसी में है, कांग्रेश पार्टी 137 वर्षों से लोगों की जीवन का हिस्सा है, हमारे अच्छे काम के बहुजूद, हमारे नेताओं के त्याक के बहुजूद, मद्दाता हमसे कुछ रूट गए है, मैं राभूल गांधी जी की आभार मानता हूँ, जिन्होंने इस बात को समझा, और हर मुश्किल को दरकिनार करते हुए, वो भारत जोड़ो यात्रा पर निकल पड़े हैं, वो लोगों से मिल रहे हैं, उनसे सिधे समभान कर रहे हैं, उनके दुख और दर्द को सुनकर, वो हर लोगों से मिल रहे हैं, चाहे हो हो, एक्टलेक्चनल्स हो, जिन्यलिस्ट हो, किसान हो, मजदूर हो, बच्चे हो, सभी के साथ राश्टे पे मिलते हैं, उनके पूछते हैं, फिर जब interval होता है उस वक्त उनसे सौमाद भी करते हैं यह बहुत बड़ा achievement हमारे party के लिए है और यही बड़ी देन हमारे लिए है खास कर मेरे लिए है कन्या कुमार इसे कश्मी कि इस भारत जोड़े आत्रा में हर रोज लाखों लोग जुड़ रहे हैं देश में एक नई उर्जा पैदा हो रही है इस उर्जा को हम विर्थ नहीं जाने देंगे कांग्रेस अद्यक्ष के रूप में यह मेरा दायित तो है इस दायित को पूरा करने में मुझे आपका साथ चाहिए और मैं आपके साथ काम करने के लिए इस पिशे में तयार हूँ मैं नीटे से काम करते हूए आया हूँ एक प्राइबरी मेंबर्स ब्लाग कॉंग्रेस कमीटी काम करते करते इस पार्टी को जुड़ा हूँ और आपके बीच इस पर पर आकर आज पहुंचा हूँ मैंने खुद हर वस मुश्किल का सामना किया जिसका सामना आम खारे करता और पार्टी के नेता करते हैं पार्टी में काम करते हूए जो चुनेतिया आती है जो उतार चड़ाव आते हैं जो आशा और निराशे से आप गुजरते हैं मैं उनसे वाकिफ हूँ इसलिए मैं विश्वास के साथ आप से कहना चाता हूँ कि हम साथ मिलकर हर चुनोदी का सामना करेंगे आईए हम कॉंग्रेस की उस विचारधारा को लोगों में लेकर चले जिसे राहुल जी ने अपने कारिकाल में एक नई धार दी है हम जानते हैं कि इस देश में करणो यवां जो भारत को धर्म, जाती, जंडर के बटवारे से उपर देखना चाते हैं जो भारत में शान्ती चाते हैं, रोजगार चाते हैं, विकास चाते हैं, वैद्यानिक सोच चाते हैं, लोगतंत्र चाते हैं ये युवा ही देश की और कॉंग्रेस की उमीद है उदाइपूर्स नौसंकल्प सिवीर में हमने तई किया था कि युवाओं को पार्टी में आगे बढ़ाये जाएगा संगटन में 50% पज 50 साल से कम उमर के लोकों के लिए रिजर्व रहेगी यहों की इस उमीद को पुरा किया जाएगा आप सभी के कॉपरेशन से साथ ही उदाइपूर में हमने तई किया था कि कांग्रेस के कारेकरताओं को ससक्त किया जाएगा ब्लोक, जिला, राज और राष्टी स्तर पर सभी और्गनाइजेशनल वेकेंसी भर दी जाएगी यह होके रहेगा उदाइपूर डिक्लेरेशन मैं पार्टी के निर्णे जो लिया है कि उस चुनाओं के तैयारियों के लिए भी पब्लिक इंसाइट डिपार्टमेंट और ए आइसी सी एलेक्शन मैनेजमेंट डिपार्टमेंट बनाये जाएंगे कि आज के समय की एक बड़ी जरूरत है इसी लिए इन्हें हम तुरंत स्टापित करेंगे सभी राज्यों में जल्दी पॉलिटिकल अफेर्स कमिटी बनेगी कॉंग्रेस प्रेसिडेंट की मदद से सोशल जस्टिस अडवाईजरी कमिटी और SC, ST, OBC वर्गों के लिए बनाना होगा हमें हुदाइपूर में संकल्प लिया था कि देश में मौजुदा सरकार की अराजकता को मूँ तोड जवाब देंगे बीजेपी RSS का सपना है कि ये देश विपक्ष मुक्त हो वो लोग निवी इंडिया की बहुत बात करते हैं पर ये कैसा निवी इंडिया है जिसमें इवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है जा किसानों को जीप के नीचे कुचल दिया जा रहा है जिसमें महिलाओं पर अत्याचार बढ़ता जा रहा है और अत्याचारियों को सम्मान होते जा रहा है ये कैसा निवी इंडिया है जहां जनता मंगाई से त्राही त्राही कर रहे हैं लेकिन सरकार आखे बंद करके बैटी हुई है भारत की जनता की कमाई और महिनत से बने हुए सारे पब्लिक सेक्टर्स एरपोर्ट, सडक, रेल, बैंक, सभी कुछ सरकार बेच रही है अपने चन्द मित्रों के जेब में वो डाल रही है इस निवी इंडिया में भूकमरी बढ़ रही है प्रदूशन बढ़ रहा है, सिक्षा महंगी हो गई है लेकिन रुपए लुड़क रहा है यहां सरकार सो रही है लेकिन ED, इंकम टैक्स, CBI, दमन के लिए 2400 घंटे काम कर रहे है उनके इस इंडिया में दलित, आदिवासी, अल्पसंक्याक सोशित समाच के लोकों को अफमानित किया जाता है उनके मुखे चीने जा रहे है और आज के दिन इसी नू इंडिया में जूट को सच और सच को जूट बनाया जा रहा है यहां गोडसे को देशवक्त बोलते हैं और महात्मा गांधी जी को देश दोही बोलते हैं यहां बावा साहिब के समीदान को बदल कर संग के समीदान को लाने की कोशिश हो रही है इसी नू इंडिया को बनाने के लिए वो कांग्रेस मुक्त भारत चाते हैं क्योंकि कांग्रेस के रहते ऐसा हो नहीं सकता ऐसा हम होने नहीं देंगे और इसको लड़ते रहें आज मैं खास कर इस मुक्त पर हमारी पार्टी के नए चुनेगे नौ हजार से भी ज़्यादा डेलिगेट्स पी-सी-सी डेलिगेट्स को बहुत बदाई देता हूँ हमारी पार्टी के आदार हो आप जमीन से जुड़े हुए हो और जमीन से खरीब हो इसी लिए यह कहिना गलत नहीं होगा कि आप हमारे कॉंग्रेस संगटन के आँख और कान हो आप अपने अपमे ब्लॉक में हमारे पार्टी के 6 करोड प्रात्मिक सदश्चों के सुख दुख के साती हो हमारा एक आमकार्यकरता जब मजबूत होता है तभी हमारा केंदरी संकतन मजबूत बनता है Today, I want to call upon my Congress family to come together to carry the message of भारत जोडो यात्रा to every nook and corner of the country the message of economic equality, safeguarding constitutional values, communal harmony, more employment opportunities to the youth of India. Let us tell the people of India that Congress with them in their struggles and aspirations. Tell them that we are going to be their wise and that we will work for India that was envisioned by forefathers who gave their blood and sweat for this great nation. Lastly, I would like to thank the chairman of the Central Election Committee, authority and its members, the Congress Party and this team providing once again the Congress is the only party that truly has internal democracy and that has been proved in this election very impartially conducted by the chairman of the authority. I once again congratulate him. I also would like to thank CWC members, PCC presidents, CLP leaders and all organizational wings for their support and cooperation that they extended for conducting this election smoothly. In the end, I would like to once again thank our PCC delegates and I want to tell them that you are the foundation of our party. As President, it will be my utmost duty to look after our workers. Together, we will build an India that will be enlightened, empowered and equal for every citizen. इस देश में समिदान की रक्षा होगी, सबके सम्मान अधिकार की और अवसर की रक्षा होगी, लोकों में नफरत फैलाने वालों को हम हरा के रहेंगे, जनता की आवाज बनेंगे, मैंगाई, बेरोजगारी, भुकमरी से लड़ना होगा, भारत वाजियों के भविष्ट की रक्षा करनी होगी, आने वाले समय में हिमाचल, गुजरात और अन्य राज्यों में चुनाओं होने हैं, जनता इन राज्यों में बद्राओं चाहती है, हमें मजबूती से इन में अपनी पार्टी का प्रदर्शन करना होगा, आप सभी का सहकार और सभी की महिनाच उसमें लगना चाहिए, तभी हम उसमें यश्पाइंगे, हम महात्मा गांदी के सिपाई हैं, हम किसी से डरते नहीं, और जब कांग्रेस कारिकरता अपने अंदर के डर को निकाल देगा, तो बड़े से बड़ा सामराज भी वुटने टेक देगा।